शहर में कानून व्यवस्था को लेकर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। किसी भी पक्ष को कोई परेशानी है या कोई समस्या है तो पुलिस से चर्चा की जा सकती है। कौन जीता और कौन हारा ये मुद्दा नहीं है। कानून व्यवस्था को बिगाड़ने की कोशिश करने वालों को पुलिस ऐसा सबक सिखाएगी कि हमेशा याद रहेगा। जोर जबरदस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ईद के कारण शांत थे, कानून सभी के लिए समान है। इस मामले में कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का पालन सभी को करना होगा। यह कहना है पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार का। गुरुवार को सिविल लाइंस स्थित पुलिस भवन में संवाददाताओं से चर्चा करते हुए वे बोल रहे थे।
पुलिस को अगला आदेश मिलने तक शहर में जो बंदोबस्त लगाया गया है वह जारी रहेगा। जो कानून हाथ में लेगा उसे परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना होगा। उन्होंने बताया कि पुलिस महासंचालक के आदेश पर शहर में 3000 पुलिस कर्मचारियों को बंदोबस्त में लगाया गया था। यह बंदोबस्त अगले आदेश तक जारी रहेगा। आयुक्त ने बताया कि चौहत्तर धार्मिक स्थलों पर भोंगे के लिए करीब चौहत्तर आवेदन पुलिस के पास पहुँचे हैं। आगामी कुछ दिनों में आवेदन की संख्या बढ़ने की संभावना है। जो सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का पालन करेगा उन्हें ही अनुमति मिलेगी। पुलिस से बिना विचार विमर्श के अगर कोई खुद निर्णय लेकर धार्मिक वातावरण को बिगाड़ने की कोशिश करेगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। हाँ, इस बात की गारंटी दी जाती है कि दूसरे पक्ष पर कोई अन्याय नहीं होगा। उन्होंने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार ध्वनि का मापदंड तय किया जाएगा। शादी और अन्य समारोह में बजने वाले लाउडस्पीकर की ध्वनि को लेकर जांच पड़ताल की जाएगी। अब धार्मिक स्थल भोंगे की अनुमति लेने के बाद नियम का पालन कर रहे हैं या नहीं, इसकी जांच भी पुलिस करेगी।
नॉईज पोल्युशन नॉईज पोल्युशन आणि नॉईज लेवलविषयी सुप्रीम कोर्टचे गाईडलाईन्स तसेच या विषयावर कायद्याची अंमलबजावणी करण्याची पूर्णपणे प्रयत्न सुरू आहे. यामध्ये लाऊडस्पीकर्स सर्व धार्मिक स्थलाचे तसेच इतर ठिकाणी वापर होणारे लाऊडस्पीकर्स उदाहरण मॅरेज पार्टीज इत्यादी या सर्वांसाठी लागू करण्यासाठी प्रयत्न सुरू आहे. धार्मिक स्थलांना आमचे पोलीस स्टेशनचे मार्फतीने त्यांचे मनपरिवर्तन करून त्यांनी लाऊडस्पीकर्स परमिशनसाठी अर्ज करावी असे प्रयत्न सुरू आहे आणि याबद्दल काही प्रमाणात अर्ज येऊ लागलेली आहे. एक दोन तीन दिवसात एक्झॅक्टली याबद्दलचे सिच्युएशन क्लिअर होईल. ही गाईडलाईन्स पाळत असताना कोणाकडूनही या विषयावर जोर जबरदस्ती व स्वतः कायद्या हातात घेण्याची कृत्य होऊ नये यासाठी पोलीस दल पूर्णपणे प्रयत्नशील आहे. सर्व संबंधित स्टेक होल्डर्सला काय म्हणतो मराठी, सर्व संबंधित स्टेक होल्डर्ससोबत चर्चा सुरू आहे आणि त्याचबरोबर पोलीस विभाग पूर्णपणे हाय अलर्टची स्टेजवर आहे. कोणताही अपा अपवादा अपवादात्मक घटना घडल्यास त्यांचे तोंड देण्यासाठी पोलीस दल सुसज्ज आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.